इस वीडियो में हम लोग कम्युनिकेशन के इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स को समझेंगे दोस्तों। जो भी इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स है, सात एलिमेंट्स के बारे में बताऊंगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, पूरी प्रोसेस को समझेंगे इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में। पहले ये जानते हैं कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स होते हैं कम्युनिकेशन में। दोस्तों, फर्स्ट एलिमेंट होता है Sender, दूसरा होता है मैसेज, तीसरा चैनल, फिर चौथा एनकोडिंग, डिकोडिंग, रिसीवर और फीडबैक। मैं इन सात एलिमेंट्स के बारे में समझाऊंगा। ये सारे इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स होते हैं जिनके ज़रिए कम्युनिकेशन की जाती है। अब हमें सीखना क्यों ज़रूरी है इन एलिमेंट्स को, पहले इस सवाल का जवाब देता हूँ ताकि आगे आपको कहानी अच्छे से समझ में आए। मान लो मैं एक बिजनेसमैन हूँ, मेरे कैसे काम में आएगा इन एलिमेंट्स को समझना। अगर आप बिजनेस चला रहे हो तो जो प्रोडक्ट आपने बनाया है, आप चाहोगे पूरी दुनिया तक आपकी बात पहुँचे कि आपका प्रोडक्ट अच्छा है, कैसे काम में आ सकता है पूरी दुनिया के। इसलिए आपको इस कम्युनिकेशन प्रोसेस को समझना बड़ा ज़रूरी है दोस्तों कि आपके दिमाग में जो चल रहा है इस प्रोडक्ट को लेकर, क्लियर से क्लियर लैंग्वेज में आप अपने रिसीवर को, यानी उन लोगों को जो इसे कंज्यूम करेंगे, कंज्यूमर के दिमाग में आप अपना मैसेज पहुंचा, पहुंचा सको। सबसे पहले हम बात करते हैं सबसे फर्स्ट एलिमेंट की, वो है Sender. कम्युनिकेशन का स्टार्टिंग पॉइंट होता है Sender. Sender कोई भी हो सकता है दोस्तों। मान लो आप अपने आप में एक Sender हो, अगर आप नहीं बनना चाहते तो किसी सेलिब्रिटी को Sender बना दो, ऐसा सेलिब्रिटी जिस पर पब्लिक का ट्रस्ट हो। तो ऐसे ही Sender कोई भी हो सकता है, एक पब्लिक स्पीकर हो सकता है, एक राइटर हो सकता है। इस बात से बड़ा फ़र्क पड़ता है कि आपका Sender रिसीवर के लिए कितना अट्रैक्टिव है दोस्तों। क्या रिसीवर पर उसका इन्फ्लुएंस है, उसका ट्रस्ट है या नहीं। जैसे सिगरेट की ऐड करवाने वाले एक ऐसे कूल इंसान, कूल, कूल बंदे को लेते हैं जो भले ही बोलता कुछ नहीं है लेकिन सिगरेट पीता हुआ इतना कूल लगता है कि रिसीवर इस Sender से इतना अट्रैक्ट हो जाता है कि बड़ी कंपनियों के लिए बड़ा ज़रूरी हो जाता है एक अट्रैक्टिव Sender ढूंढना। Sender इसलिए ज़रूरी होता है। अब दूसरा एलिमेंट होता है मैसेज। मैसेज क्या चीज़ होती है कम्युनिकेशन में? सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है दोस्तों। इसको ऐसे एनकोड किया जाए कि रिसीवर तक जब ये जाता है तो ये वर्बल भी हो सकता है और नॉन वर्बल भी हो सकता है। कैसे, मैं आपको समझाता हूँ। कोई साइन या सिंबल हो सकता है, बॉडी लैंग्वेज हो सकती है आपके मैसेज में, जिसे देखकर बच्चे बहुत प्रभावित हो जाते हैं, तो वर्ड्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन ही ऐसे हो जाती है। किसी कैरेक्टर ने कपड़े ऐसे पहन रखे हैं, आई कांटेक्ट ऐसे करता है कि सारी चीज़ें एक मैसेज का काम करती है। जैसे तंबाकू को स्टाइल से फाड़ कर खाना, किसी किसी ऐड में ऐसा लगता है कि तंबाकू को स्टाइल से फाड़ कर खा रहे हैं, ऐसे कोई नॉर्मल इंसान खाता है कि नहीं? तो ये एक मैसेज ही तो है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट है चैनल। चैनल एक ब्रिज होता है दोस्तों जिसके ज़रिए मैसेज भेजा जा रहा है।
जैसे सबसे कम इफेक्टिव चैनल होते हैं पोस्टर्स लगाना, मेल्स भेजना, लेटर्स भेजना, ये सब कम इफेक्टिव चैनल्स होते हैं। फिर आते हैं इफेक्टिव चैनल जैसे रेडियो, जो किसी ज़माने में बहुत इफेक्टिव चैनल होता था। वीडियो ऐड, टीवी, यूट्यूब, ये सारी चीज़ें एक इफेक्टिव वीडियोग्राफी जो है एक इफेक्टिव चैनल है। फिर फेस टू फेस कम्युनिकेट करना भी एक बहुत इफेक्टिव चैनल हो सकता है, लेकिन ये ज़्यादातर लोगों तक नहीं पहुंच सकता फेस टू फेस कम्युनिकेट करना, इसलिए वीडियो ऐड को एक इफेक्टिव चैनल माना जाता है। आजकल वैसे बहुत सारे चैनल हैं, लेकिन एक ब्रिज की तरह होते हैं, ये समझ लो आप मैसेज पहुंचाने के लिए। नेक्स्ट है दोस्तों इनकोडिंग। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एलिमेंट है दोस्तों। वैसे ये पहले का प्रोसेस है जब आप मैसेज तैयार कर रहे होते हो, वर्ड्स कैसे सेलेक्ट करने हैं, सिंबल्स कैसे सेलेक्ट करने हैं, पिक्चर्स कैसे एक्शंस होंगे, ताकि रिसीवर समझ पाए। जैसे एनकोडिंग को मैं एक बहुत अच्छा एग्जांपल देकर आपको समझा सकता हूँ। एक सिगरेट कंपनी थी मार्लबोरो, आपने नाम सुना होगा। ये उस ज़माने की बात है जब टीवी से सिगरेट्स और तंबाकू की ऐड बंद कर दी जा रही थी। तो बड़ी-बड़ी कंपनियां जो तंबाकू की ऐड चलाकर, सिगरेट की ऐड चलाकर पैसा कमाती थी, सब बर्बाद हुए जा रही थी। उस वक्त ये कंपनी बड़ा जीनियस गेम खेला इस कंपनी ने। इन्होंने लोगों को लाइफस्टाइल बेचना शुरू की कि हम तुम्हें सिगरेट नहीं बेच रहे, देखो ये तुम्हारा फेवरेट सेलिब्रिटी है, कार में आ रहा है, सूट बूट पहनकर आ रहा है, सिगरेट पी रहा है, देखो ये कितना कूल लग रहा है। तो ये लाइफस्टाइल है डार्लिंग। ये कार, ये सूट बूट, ये महंगे कपड़े, ये मोबाइल, ये सब लाइफस्टाइल का पार्ट है। और वैसे ही इन सब चीज़ों में ये सिगरेट भी जो है, ये भी लाइफस्टाइल का पार्ट है। तुम भले ही बाकी चीज़ें ना खरीद सको, लेकिन कम से कम सिगरेट तो खरीद ही सकते हो ना। देखा कितना ब्यूटीफुली इस कंपनी ने मार्लबोरो मैन नाम का एक कैरेक्टर बनाकर ब्यूटीफुली इस मैसेज को इनकोड किया कि देखो ये कितना कूल कैरेक्टर है, अगर तुम्हें बनना है कूल तो सिगरेट पियो। अब इसके बाद नेक्स्ट एलिमेंट है डिकोडिंग, डिकोडिंग द मैसेज. जैसे इसका भी मैं आपको बढ़िया एग्जांपल देकर समझा सकता हूँ। आपको पता है एमआरएफ एक टायर बनाने वाली कंपनी है। हाँ, लेकिन जब हम छोटे थे, जब सचिन और सहवाग को बल्ले से खेलते हुए देखते थे तो हमें लगता था उनके बैट पर एमआरएफ लिखा हुआ होता था। हमें लगता था कि ये एमआरएफ बैट बनाने वाली कंपनी है। आप सोचो, जब एमआरएफ ने अपनी ऐड की बल्लों पर, बैट पर, तो क्या उन्होंने बैट बनाने वाली ऐड की थी? नहीं, एमआरएफ तो टायर बनाने वाली कंपनी है ना। मद्रास रबर फैक्ट्री ऐसे लोगों के लिए ऐड की थी जो जिन लोगों के पास टायर हो, गाड़ियां हो या टायर बनाने वाली कंपनी हो। बच्चों को एमआरएफ से क्या काम? लेकिन हमें लगता था कि सचिन और सहवाग जिस बैट से खेलते हैं वो एमआरएफ नाम की कोई कंपनी बनाती है और हमें वही बैट चाहिए।
देखा कितने अलग तरीके से डिकोड हुआ। उन्होंने जो मैसेज इनकोड किया था, जस्ट because उन्होंने एक बल्ले के बीचों बीच एक स्टिकर लगा दिया जिससे वो लग रहा था बैट उसी कंपनी ने बनाया है, तो बहुत अलग तरीके से डिकोड हुआ उनका मैसेज। एमआरएफ ने इस चीज़ से प्रॉफिट कमाना शुरू कर दिया। तो मैसेज की डिकोडिंग कैसे होगी ये आपके रिसीवर पर डिपेंड करता है कि आपका रिसीवर कैसा है। एमआरएफ के रिसीवर बने बच्चे, बड़ों के साथ साथ बच्चे भी। अब रिसीवर जो है ये भी एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट है दोस्तों, इसका रिस्पॉन्सिबल होना बहुत ज़रूरी है। ये इतना समझदार हो कि मैसेज को समझ सके, इतना पढ़ा लिखा हो कि ये मैसेज को सुन भी सके, देख भी सके, अच्छे से डिकोड कर सके। कुल मिलाकर रिसीवर का समझदार होना बहुत ज़रूरी है और रिसीवर आपके प्रोडक्ट के कैसे होंगे ये भी आपको तय करना होगा। फाइनली फीडबैक, ये फीडबैक तब मिलता है जब रिसीवर ने अच्छे से मैसेज को डिकोड कर लिया है, उसके बाद वो जो रिस्पॉन्स देगा उसको फीडबैक कहा जाता है, जिससे टू वे कम्युनिकेशन होती है दोस्तों। अगर फीडबैक नहीं होगा तो सुधार नहीं होगा। जैसे वीडियो बनाई गई, नीचे कमेंट्स आए, कमेंट्स में बहुत सारे रिस्पॉन्स होते हैं जिसमें कई कमियां भी निकालते हैं, तो ये सब फीडबैक है ताकि मैं अगली बार सुधार कर सकूं। अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट पर भी ऐसा ही होता है, नीचे कमेंट्स में फीडबैक होते हैं जिससे वो कंपनी अपने सेलर्स को सुधारती है। और इससे हमें ये भी पता चलता है कि हमने जो मैसेज इनकोड किया था वो ठीक से इनकोड हुआ या नहीं, उसको ठीक से समझ पाया हमारा रिसीवर, रिसीवर या नहीं, जैसा फीडबैक आता है उसके हिसाब से। जैसे एमआरएफ को पता चला कि हमारा जो मैसेज है वो गलत तरीके से डिकोड हो गया है, पब्लिक का फीडबैक ये है कि एमआरएफ के टायर उनको नहीं चाहिए बल्कि बैट चाहिए, मतलब ज़्यादातर पब्लिक जो है वो बच्चे हैं, तो बैट मैन्युफैक्चर करना शुरू कर दिया उन लोगों ने। तो इस तरह से ये कम्युनिकेशन होती है दोस्तों, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कोई ना कोई हेल्प मिलेगी। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ एक सही तरीके से आपको कम्युनिकेशन की सारी प्रोसेस समझ में आई होगी। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।